उत्तर कोरिया एक बार फिर सुर्खियों में है। उसके सुर्खियों में रहने की वजह ballistic missile की टेस्टिंग है। उत्तर कोरिया ने फिर से दुनिया को चौंकाते हुए एक अज्ञात मिसाइल का परीक्षण किया है। यह दावा Japan की तरफ से किया गया है। जापानी प्रधानमंत्री कार्यालय ने ट्वीट कर कहा है कि उत्तर कोरिया ने एक संदिग्ध ballistic missile का परीक्षण किया है। इसके बाद से Japan में हड़कंप मच गया है। जापानी प्रधानमंत्री ने अधिकारियों को पर्याप्त जानकारी जुटाने का आदेश दिया है। उन्होंने कहा है कि अधिकारियों को विमानों, जहाजों और अन्य सैन्य उपकरणों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी होगी। इसके अलावा रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक दक्षिण कोरिया की योनहाप समाचार एजेंसी ने मंगलवार को अपनी सैन्य हवाले से खबर दी है। समाचार एजेंसी ने कहा कि उत्तर कोरिया ने पूर्वी तट के पास समुद्र में एक ballistic missile दागी है। रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि अमेरिकी परमाणु ऊर्जा संचालित पनडुब्बी के सैन्य अड्डे पर पहुंचने के कुछ घंटे बाद ये मिसाइल लॉन्च की गई है। जापानी मीडिया ने जापानी सरकार के एक सूत्र का हवाला देते हुए कहा है कि हो सकता है कि ये कई मिसाइल लॉन्च की गई हों। दक्षिण कोरिया के इस परीक्षण से Japan सकते में है। जापानी सरकार ने आपातकालीन स्थिति के लिए तैयार रहने को कहा है। इससे पहले उत्तर कोरिया ने पिछले हफ्ते 2 मिसाइलें लॉन्च की थीं, एक बीते शनिवार को और एक बीते बुधवार को। इसके बाद Japan ने इसका विरोध दर्ज कराया था, लेकिन फिर भी उत्तर कोरिया पर इसका कोई असर नहीं हुआ। दरअसल हाल ही में america और दक्षिण कोरिया के बीच सैन्य स्तर पर हथियारों की तैनाती को लेकर बातचीत से उत्तर कोरिया भड़का हुआ है, जिसके बाद से उत्तर कोरिया ने यह मिसाइल टेस्ट किया है। साथ ही चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि क्षेत्र में america की परमाणु क्षमता वाली सबमरीन और अन्य कूटनीतिक संपत्तियों की तैनाती उसके न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल करने की मजबूरी बन सकती है। उत्तर कोरिया आए दिन किसी न किसी ballistic missile का परीक्षण कर धमकाता रहता है। इसी महीने उत्तर कोरिया ने अपना हवासोंग 18 ICBM launch किया था, जो एक प्रकार का ठोस ईंधन वाला हथियार है, जिसे कथित तौर पर पहले भी उत्तर कोरिया द्वारा दागा गया था। उत्तर कोरियाई नेता Kim jong un ने पहले होंग 18 को अपने परमाणु बलों का सबसे शक्तिशाली हथियार कहा था। Japan की ओर से जारी बयान में बताया गया था कि हवासोंग 18 ICBM missile ने 74 मिनट तक हवा में उड़ान भरी थी। फिलहाल उत्तर कोरिया के इस परीक्षण से Japan बेहद खफा है। अपने अधिकारियों को पूरी जानकारी जुटाने और इससे निपटने का आदेश दिया है। हालांकि america की तरफ से अभी इस पर कोई बयान सामने नहीं आया है। कैसी लगी हमारी ये जानकारी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए news18 Hindi originals के साथ।